दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग, और आज की वीडियो फिर से रहने वाली है Nissan Magnite के ऊपर। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी कि यहाँ पर इसका जो सेकंड टॉप मॉडल आता है वो कैसा है, क्या क्या चीज़ें ये ऑफर कर रहा है, उसके बारे में हमने हर एक बातचीत कर रखी है। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसके बाद जाकर के वाले वीडियो चेकआउट कर सकते हो। आज बात करने वाले हैं इसके सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट के बारे में, जो कि इसका बनता है यहाँ पे एक्स एल वेरिएंट। ठीक है, अब एक्सएल आप एक्स्ट्रा लार्ज वाला मत समझना, इनके वेरिएंट्स के नाम ही ऐसे रखे गए हैं, एक्स ई, एक्सएल, फिर एक्स वी, फिर एक्स वी प्रीमियम वगैरह, फिर टर्बो वगैरह। ठीक है, तो बात करने वाले हैं एक्सएल के बारे में। बढ़िया चीज़ क्या है कि यहाँ पर हमें ब्लैक कलर मिल रहा है। तो पहले हमने करा था रेड कलर और अब हम कर रहे हैं यहाँ पे ब्लैक कलर, और ब्लैक कलर में गाड़ी लग बहुत ज़्यादा अच्छी रही है। तो आज आपका यतू भाई डिटेल में आपको हर एक चीज़ बताने वाला है कि इसकी यहाँ पे प्राइसिंग वगैरह क्या जा रही है, क्या क्या चीज़ें ये ऑफर कर रही है और क्यों ये एक वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले जानते हैं कि भैया इस वेरिएंट का यहाँ पे एक्स शोरूम प्राइस कितना है। तो सात लाख चार हज़ार रुपये की आपको एक्स शोरूम पड़ जाती है और ऑन रोड ही आपको पड़ जाएगी आठ लाख तीस हज़ार रुपये की। और ये जो ब्लैक कलर है, पहले मैं इसके बारे में बात करना चाहूँगा कि गाड़ी जो है ब्लैक कलर में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। अगर आप फ्रंट से देखो, साइड से चेक कराता हूँ, साइड से भी लुक देखो कितनी शानदार यहाँ पे नज़र आ रही है। और पीछे से भी चेक कर लो, चलो लगे हाथ, तो ये देखो लुक कितना ज़्यादा इसका लुक जो है यहाँ पे प्रीमियम निकल के आ रहा है। ठीक है, प्राइसिंग जो है आठ लाख तीस हज़ार रुपये है। उस हिसाब से अगर हम suv को देखते हैं तो बहुत ही प्यारी suv है, क्योंकि यहाँ पर इसके जो डायमेंशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छे रखे गए हैं कंपटीशन से। आप इसकी चौड़ाई देखो ना, चौड़ाई से आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि आठ लाख तीस हज़ार रुपये में हमें कितनी बढ़िया गाड़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर मैं बात करता हूँ इसकी चाबी की, तो चाबी जो है आपको इस तरीके से मिलती है, बेसिक से चाबी मिलेगी जिसमें आपको सिर्फ लॉक और अनलॉक का बटन मिल जाएगा। बाकी अगर हम फ्रंट में देखते हैं तो Nissan का लोगो क्रोम ट्रीटमेंट तो मिल ही रहा है। लाइट्स की बात करते हैं तो आपको हेलोजन में लाइट देखने को मिलेगी, इंडिकेटर हेलोजन में देखने को मिलेंगे, लेकिन डीआरएल और फॉग लैंप इसमें आपको देखने को नहीं मिलते हैं। स्किड प्लेट आपको मिल जाती है सिल्वर कलर की, और जो लुक है वो कुछ इस तरीके से बनता है। अगर हम इंजन की बात करते हैं तो वन लीटर का इसमें आपको नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन मिल जाता है। टर्बो का ऑप्शन भी है, लेकिन वन लीटर का उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा है जिनको माइलेज भी चाहिए और जिनको गाड़ी जो है मैक्सिमम सिटी में ड्राइव करनी है, उनकी माइलेज पहली प्रायोरिटी है। तो यहाँ पर जो गाड़ी है आपको ये निकाल के देती है 71 की बी एच पी और 96 एन एम का टॉर्क, दो साल चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी, कंपनी क्लेम करती है 19 का माइलेज। और जो इंजन है B S six phase two वाला इंजन है, तो बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड इंजन है और हर एक चीज़ इसमें यहाँ पे नॉर्म्स के हिसाब से करी गई है। अब आ जाते हैं साइड प्रोफाइल में। साइड प्रोफाइल से अगर आप इसका लुक चेकआउट करते हो तो वो बनता है कुछ इस तरीके से। बढ़िया चीज़ क्या है कि आठ लाख तीस हज़ार रुपये में भी कंपनी ने हमें यहाँ पे सोलह इंच का टायर का सेटअप दिया है। अगर यहाँ पे मैं टायर सेटअप की बात करता हूँ तो एक सौ पचानवे साठ आठ सोलह का कंप्लीट टायर सेटअप है। इसमें कंपनी हमें प्रोवाइड करा रही है एम आर एफ वंडर के टायर, और इसमें आपको स्टील रिम देखने को मिलेंगे व्हील कवर के साथ। बाकी जो आर वी एम है आपको ग्लॉसी ब्लैक के साथ मिलते हैं, और इसमें आपको मिल जाता है एल ई डी में इंडिकेटर। एक बार अंदर से चेकआउट करते हैं कि क्या हम इसको एडजस्ट और फोल्ड कर सकते हैं, तो बिल्कुल इसको हम एडजस्ट भी कर सकते हैं, फोल्ड भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी है।
रूफ रेल आपको देखने को मिल जाती है और एंटीना आपको नॉर्मल वाला देखने को मिलेगा, क्वार्टर पैनल ग्लास मिल जाता है और यहाँ पर जो फ्यूल टैंक है ये आपको मिलता है फोर्टी लीटर्स का। और यहाँ पर ए पिलर जो है इसको ग्लॉस ब्लैक रखा गया है और साइड से गाड़ी लगती बहुत अच्छी है। अब इसके जितने भी डायमेंशन रहने वाले हैं कि लेंथ क्या है, विड्थ क्या है, हाइट क्या है, हर एक चीज़ मैंने डिस्प्ले में दिखा रखी है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करता हूँ तो 205 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है और अपने सेगमेंट में मैं इसको बहुत ज़्यादा बेस्ट कहूँगा। ठीक है, चलते हैं पीछे की तरफ। पीछे से अगर चेकआउट करते हैं तो यहाँ पर आपको देखो डिफॉगर मिल रहा है, वाइपर मिल जाता है, चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और डिफ्यूज़र भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। बाकी Nissan का लोगो, Magnite की बैजिंग, लाइट्स जो है कंप्लीट तरीके से हेलोजन छोड़ी गई है, कैमरा नहीं मिलता इसमें। एक बार करते हैं इसे ओपन तो यहाँ पर देखो बूट स्पेस कितनी ज़्यादा अच्छी है, 336 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है, लेकिन पार्शियल ट्रे यहाँ पे नहीं मिलेगी। और ये जो सीट है पीछे की, इसमें आपको मिल जाते हैं इस तरीके से एडजस्टेबल हेड रेस्ट, लेकिन सिक्सटी फोर्टी वाला ऑप्शन नहीं है। ठीक है, देखा जाए आठ लाख तीस हज़ार रुपये के हिसाब से जो काम की चीज़ें होती हैं, डिफॉगर, वाइपर, सेंसर सब कुछ मिल रहा है, टायर सेटअप सोलह इंच का मिल जा रहा है, ओ आर वी एम हमें मिल जाते हैं, एडजस्ट फोल्ड इलेक्ट्रिकली वाले। तो एक्सटीरियर से तो गाड़ी मेरे को बिल्कुल प्रैक्टिकल नज़र आ रही है। एक बार अंदर से भी चेकआउट करते हैं कि अंदर क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पे डोर ओपन करते हैं, खोलते ही नज़र चले आती है इसके यहाँ पर जो डैशबोर्ड है उसमें, क्योंकि यहाँ पर आपको मिल जाता है ब्लैक और इस तरीके से ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन। डोर्स की बात मैं करना चाहूँगा तो यहाँ पर हल्की सी कंपनी ने कॉस्ट कटिंग करी है, लेकिन इससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। और ड्राइवर साइड आपको वन टच डाउन देखने को मिल जाएगा। बाकी पानी की बोतल, डॉक्यूमेंट कैरी कर सकते हो, स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं, चार स्पीकर का आपको सेटअप मिल जाता है। सीट में आते हैं तो सीट आपको कंप्लीट तरीके से फैब्रिक देखने को मिलती है और एडजस्टेबल हेडरेस्ट आ जाते हैं, लेकिन हाइट एडजस्टमेंट का लीवर नहीं है। और डेडिकेटेड आपको ट्रैक्शन को ऑफ करने का बटन मिल जाता है। फिलहाल एक काम करते हैं, गाड़ी के अंदर चलते हैं और बात करते हैं कि भैया क्या क्या चीज़ें यहाँ पे कंपनी जो है मैं ऑफर कर रही है। अंदर मैं बैठ चुका हूँ और डोर में बंद कर लेता हूँ, लेकिन उससे पहले अब एक और चीज़ चेकआउट करो कि आठ लाख तीस हज़ार रुपये में आपको यहाँ पर मिल जाता है फैब्रिक का सॉफ्ट टच। ठीक है, करते हैं ऐसे बंद, चाबी लगा लेते हैं एक बार। और एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर आप इसका एक्सवी वेरिएंट देखोगे, अगर आप वाली वीडियो चेकआउट करोगे तो वहाँ पर जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसमें आपको डिज़ाइन अलग देखने को मिलता है, वो कंप्लीट तरीके से डिजिटल में रखा गया है। इसमें क्या है कि यहाँ पर कोई ग्लास ही नहीं है, तो यहाँ पर कंपनी ने कॉस्ट कटिंग करी है। ठीक है, फिलहाल इसे ऑन करते हैं तो डिजिटल आपको ये भी देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो डिजाइन है बिल्कुल डिफरेंट है। सेंटर में आपको ट्रिप मीटर देखने को मिलेगा, टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, गाड़ी में तेल कितना, हर एक चीज देखने को मिलती है। और B S six phase two आने के बाद गाड़ी में आपको ट्रैक्शन को ऑफ करने का बटन मिलता है बिल्कुल बेस मॉडल से। बाकी देखो दो एयरबैग्स हैं, ठीक है, A B S, E B D आपको मिल ही रहा है, अब ब्रेक असिस्ट नहीं मिलता, ई एस पी मिल जाता है और हिल होल्ड कंट्रोल मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल TPMS भी देखने को मिल जाता है। एडजस्टमेंट की बात करेंगे तो सिर्फ आपको टिल्ट मिलेगा, टेलीस्कोपिक देखने को नहीं मिलता है। और अगर आपको इसका जो ट्रिप मीटर उसको एडजस्ट करना है तो आपको यहाँ पर जो बटन दे रखा है आपको उसको यहाँ पे प्रेस करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पर जो माउंटेन कंट्रोल वाले बटन दिए हैं इससे आप इसका इंफोटेनमेंट ऑपरेट करोगे।
दो दिन वाला इंफोटेनमेंट है, ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाता है। और देखा जाए तो लुक ऐसा कुछ खराब यहाँ पे दे नहीं रहा है ये, लेकिन जो एसी है वो आपको ऑटोमेटिक मिल जाता है। बाकी मिरर मिलेगा। और यहाँ पर अगर आप देखोगे कितनी डीप आपको यहाँ पे स्पेसिंग देखने को मिल जाती है, तो भाई बड़ी लाजवाब ये चीज़ है। इसे कहते हैं ना भाई हर एक चीज़ का प्रॉपर तरीके से यहाँ पे यूटिलाइज करना। इधर भी स्पेसिंग, इधर भी स्पेसिंग और चार्जिंग सॉकेट आपको मिल जाएगा। दो कप आप यहाँ पे कैरी कर सकते हो, बाकी बड़ी पानी की बोतल कैरी कर लोगे। और अगर मैं सीटिंग कंफर्ट की बात करता हूँ तो सीटिंग कंफर्ट में कोई भी दिक्कत नहीं है, बस एक हाइट एडजस्टमेंट का लीवर नहीं है। लेकिन आप पैसे भी तो देखो कितने कम पे कर रहे हो ना, आठ लाख तीस हज़ार रुपये में, जहाँ पर एक hatchback भी आ, उसका शायद सेकंड बेस मॉडल या फिर बेस मॉडल आता है, उतने में हमें ये गाड़ी मिल जा रही है टर्न ऑफ फीचर के साथ, suv गाड़ी मिल जा रही है जिससे चलाने का मज़ा ही अलग आता है। तो अब क्या ही कहने। पीछे की सीट में चलते देखते क्या क्या चीज़ें ऑफर हो रही है। तो चलो पीछे की पीछे की सीट में। और एक और चीज़ कहनी पड़ेगी, गाड़ी की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो बहुत नेक्स्ट लेवल है। चार स्टार एशियन एनकैप रेटिंग है इस गाड़ी की। यहाँ पर देखेंगे तो आपको स्पेसिंग अच्छी खासी मिल जाती है, यहाँ पे तीन लोग बड़े आराम से बैठ सकते हैं, दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाएंगे। और यहाँ भी सॉफ्ट टच है, बाकी पानी की बोतल, स्पीकर देखने को मिलता है। यहाँ पर देखोगे एसी वेंट नहीं है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल जरा अगर हम लेग रूम की बात करें, अच्छा खासा लेग रूम देखने को मिल रहा है। और अगर मैं थाई सपोर्ट की बात करूँगा वो भी बहुत बेटर है। हेड सपोर्ट में भी कोई दिक्कत नहीं है और हेडरूम स्पेस भी अच्छा खासा है। बट जो सीट है ये थोड़ी इंक्लाइन रखी गई है, रिक्लाइनिंग एंगल और बेटर कर सकते थे। फाइनल कंक्लूजन की बात करता हूँ तो देखो आठ लाख तीस हज़ार रुपये अमाउंट तो ज़्यादा है, लेकिन अगर मैं ये देखता हूँ कि भाई गाड़ी कौन सी मिल रही है तो आपको एक ऐसी गाड़ी मिल रही है जो देख के लगता है कि भाई सोलह से सत्रह लाख रुपए का सौदा होगा, गाड़ी इतनी जोरदार मिल जा रही है। और एक और चीज़ बताऊँ आपको मैं इस गाड़ी के बारे में, सबसे खास वो चीज़ ये बन जाती है कि ये जो गाड़ी है आपको सिर्फ ऐसा नहीं है कि मतलब बाहर बाहर से लुक आपको अच्छा देगी, अंदर से भी आपको बेटर लुक देगी। अगर कोई गाड़ी के अंदर बैठेगा तो वही कहेगा यार कि हाँ भाई गाड़ी स्पेशियस है, पांच लोग बड़े आराम से इस गाड़ी के अंदर बैठ सकते हैं। तो मेरे को तो बहुत ही बढ़िया ये वेरिएंट लगा। देखो मेरे को क्या दिक्कत लगती है, जो वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट होते हैं उनमें मैक्सिमम क्या होता है कि ओ आर वी हमको ना हमें या तो हाथ से फोल्ड करना पड़ता है या स्टिक से एडजस्ट करना पड़ता है। इसमें वाली प्रॉब्लम नहीं है। वाइपर तो नहीं मिलता, इसे वाइपर भी देखने को मिल जाता है। तो मुझे लगता है काम की सारी चीज़ें मिल रही है, इंफोटेनमेंट मिल जा रहा है, भले ही टच वाला नहीं है लेकिन कोई बात नहीं, काम चल जाएगा। आपका क्या सोचना है कमेंट करके जरूर से बताना। बाकी मैं आपको मिलूंगा ऐसी और वीडियोस के साथ बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।